Hello guys, my name is Vishal. मैं आज आपको black book of English vocabulary का रिव्यू करूँगा। ये बुक आपको देखने में मोटी ज़रूर लगेगी, पर ये बुक उतनी ही हेल्पफुल है आपके आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए, क्योंकि आपको इसमें english vocabulary का जितने भी आपको इसमें पार्ट्स आते हैं, one word substitution, idiom phrase, synonym antonyms, Hindu vocab, phrasal verbs, root words, hundred plus practice sets. तो ये बुक में ये सारी चीज़ें हैं। एसएससी के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो इंग्लिश के पूछे गए हैं वो सारे इस बुक में कवर हो चुके हैं। तो ये आपके SSC CGL के लिए, C H S L, C P O, G D constable, steno, M T S etcetera exams. तो एसएससी के लिए तो ये बुक बेस्ट है ही, क्योंकि इसमें उसके सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। ये बुक dsssb जो दिल्ली के एग्ज़ाम्स होते हैं उसके लिए भी बेस्ट है, क्योंकि जो इन दोनों को एग्ज़ाम्स को जो कंडक्ट करवाता है वो T C S, Tata consultancy services, वो इस एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराते हैं। ये बुक फेबररी तक अपडेटेड है 2021। हालांकि इसके बाद एक और इसका रिवाइज एडिशन आया है, उस, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करूँगा। तो ये इनके पब्लिशर हैं निखिल गुप्ता। आप इसका होलोग्राम जो फ्रंट पेज पे है उसको देखकर आप इस बुक की जेन्युइननेस को पता कर सकते हैं। इसका रिसेंट एडिशन फेब 2021 में आया था, जो इसका करंट एडिशन जो मैं आपको इस, इसकी वीडियो बना रहा हूँ, इसका फर्स्ट एडिशन जुलाई 2019 में आया था। मैंने ये बुक अमेज़न से परचेज़ की थी, आप ऑफलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं इसको। तो इसमें हम देखते हैं वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, जो इसका पहला पार्ट है। इसके वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में जितने भी आपको ये दिख रहे हैं तो ये टिल फेब 2021 तक है। इसमें फिर आपको देखेंगे 200 मोस्ट रिपीटेड जो एसएससी के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। फिर एग्ज़ाम वाइज होगा, एग्ज़ाम वाइज जो SSC, CGL, CPO, CHSL। फिर आएगा प्रैक्टिस प्रैक्टिस क्वेश्चंस जिसमें 30 सेट होंगे। तो इसमें अब हम देखते हैं ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है जितने भी। तो इसमें हम देखते हैं ये जैसे कि इसमें जो आपको ये हाईलाइटेड वर्ड्स दिख रहे होंगे, ये जैसे अकोस्टिक्स है, एक्विट है, एब्डिगेट है, एब्डिगेशन है, और जो इनके आगे आपको ये नंबर्स दिख रहे होंगे 5 2 3 2, तो ये आपको ये दिखेंगे कि ये रिपीटेड क्वेश्चन है। जितने भी आपको प्रीवियस ईयर में आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ये किसी भी एग्जाम्स में 3 बार पूछे गए हैं, ये 2 बार पूछा गया है, ये 5 बार, ये 2 बार, ये 2 बार। तो ये मतलब आपको ये दिखाता है कि आ, इस बुक से, इस बुक में आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स में भी पूछी जाएंगी। तो इसमें समवेयर 1200 से समथिंग क्वेश्चंस हैं इसमें आपको मिलेंगे।
तो आपको ये सोचोगे क्या आप इसमें बल्क में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं तो आपको याद कैसे होंगे और क्या आप कैसे कर पाएंगे हम इतने को याद, वो तो सब भी सोचते हैं इस बात को। तो इसमें बारह सौ सतहत्तर क्वेश्चन है, पर ये आप अगर इसको ट्रिक के साथ याद करोगे, और आपको मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा कि इनको यह कैसे ट्रिक के साथ याद करें। और फिर इसके बाद हम इसके बाद दो सौ मोस्ट रिपीटेड जो इसी से रिलेटेड हैं पहले हम उनको पढ़ेंगे, फिर दो सौ मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि ये दो सौ मोस्ट रिपीटेड तो आपको वो बारह सौ सतहत्तर हैं जितने भी क्वेश्चंस हैं उसमें आपको वो कवर अप हो जाएंगे जितने भी दो सौ क्वेश्चंस हैं। बट ये जितने भी क्वेश्चंस हैं देखो ये पाँच पाँच बार, ये ज़्यादा बार, मतलब ये मोस्ट रिपीटेड हैं उसके। पर जो और ये तो दो सौ हो गई जो आपको एसएससी में कवर अप हो चुके हैं प्रीवियस ईयर में, पर जो बारह सौ सतहत्तर हैं वो आपको D D triple S B में आपको और जो टी सी एस कंडक्ट करवाती है, जैसे अभी रिसेंट एक एग्ज़ाम आया है F S S C I का, food security standards of India, उसको भी टी सी एस कंडक्ट करवाता है। तो उसके लिए भी आपकी ये जितने भी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है वो और हेल्पफुल रहेंगे आपको। तो इसके बाद दो सौ मोस्ट रिपीटेड के बाद हैं आपके फिर जितने भी आपके एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं, C P O tier one में ट्वेंटी एटीन में आपके पूछा गया है ये। तो आपके मतलब कि सब्जेक्ट जो आपके एग्ज़ाम्स में जितने भी क्वेश्चंस आपके आए हैं वो भी आपके इसी में इसी में है। एम टी एस ट्वेंटी नाइनटीन में जो पूछे गए हैं और S S C selection post में जितने भी पूछे गए हैं, तो आपको हर ए, सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पर अवेलेबल हैं। तो बेस्ट बुक है ये। इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें प्रैक्टिस सेट भी दिए हुए हैं, जो आपके वन वर्ड सब्सटीट्यूशन थे उनको याद करने के बाद आप अपनी प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हैं और इसके आंसर्स आपको यहाँ नीचे ही मिल जाएंगे। तो इसमें कम से कम तीस को, तीस प्रैक्टिस सेट हैं, जिसको आ, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस को देख सकते हैं कि आप कितना प्रैक्टिस आपको। तो आपको यहाँ पर इडियम फ्रेजेस दिखेंगे। इडियम फ्रेजेस भी आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की तरह ही है, मतलब कि आपको यहाँ पे वो जो हाईलाइटेड वर्ड्स दिख रहे हैं तीन बार दो बार आपको मतलब ये रिपीटेड हैं जितने भी, तो मतलब ये आपको दिखा रखा है, हाईलाइटेड दिखा रखे हैं कि ये पिछले एग्जाम्स में, प्रीवियस एग्जाम्स में ये कितनी बार पूछे गए हैं। तो यहाँ पर ये हैं सारी जगह यहाँ पर आपको हाईलाइटेड दिखेंगे, आपको ईजिली ये दिख जाएंगे और आपको मतलब आने वाले फ्यूचर एग्जाम्स में भी आपको ये हेल्पफुल हेल्प करेंगे। तो यहाँ भी समवेयर बारह सौ से तेरह सौ तक यहाँ पर आपको ईडियम फ्रेजेस मिल जाएंगे।
यहाँ भी 1245 के समवेयर आपको हैं, क्योंकि ये आपके एसएससी के लिए नहीं, मैंने आपको बताया था आपको हर जो भी टीसीएस कंडक्ट करवाता है या और भी आपको एग्ज़ाम्स है, क्योंकि 1245 हर एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि ये हर एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं ये सारी चीज़ें। ग्रामर से अलग पोर्शन तो ये है और ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ग्रामर से भी ज़्यादा पूछा जाता है हर एग्ज़ाम्स में। तो अगर ये आप ट्रिक्स के साथ पढ़ोगे तो आपको ईज़िली समझ में आ जाएगा। आप ये देखोगे कि बारह सौ पैंतालीस बहुत ज़्यादा है, पर अगर इसको आप ट्रिक्स के साथ पढ़ोगे तो आपको ईज़िली याद होंगे। और ये हाँ देख रहे हैं हम 200 मोस्ट रिपीटेड जितने भी इसमें लास्ट पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जाम्स में, सात बार आठ बार जहाँ भी देख रहे हो आप, इसमें हर जगह ये हाईलाइटेड तो नहीं है, पर यहाँ पे नंबर्स ज़रूर दिए गए हैं। और फिर हम यहाँ देख रहे हैं कि ये idiom phrases C H S L tier one twenty eighteen में पूछे गए थे, ट्वेंटी नाइनटीन में पूछे गए थे, ट्वेंटी नाइनटीन ये भी ट्वेंटी नाइनटीन हर प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में ये सारी चीज़ें पूछी गई है। ट्वेंटी ट्वेंटी में ये आपके रिसेंट ही हैं, तो उसमें हर चीज़ आपकी कवर अप है। आपको फिर यहाँ भी आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं आपको अपनी प्रैक्टिस करने के लिए। अब हम इस बुक का पार्ट सी देखते हैं, सिनोनिम एंटोनिम्स, जो कि सब बच्चे इसको रटने की सोचते हैं, सब सोचते हैं कि कैसे होगा ये, आपको इतने वर्ड्स याद कैसे होंगे। तो ईज़िली अगर हम इसको ट्रिक के साथ याद करें तो मुश्किल नहीं होगा, ये बहुत इजी होगा। यहाँ पर फिर हम देखते हैं ये वोकैब है, तो यहाँ देखते हैं हम ये हमारी वोकैब है। फिर ये हमारे सिनोनिम्स स्टार्ट हो गए हैं, तो हम इसे देखते हैं। यहाँ पर भी आपको हाईलाइटेड वर्ड्स दिखेंगे, जैसे कि पिछले आ, देख रहे थे हम मीडियम फ्रेजेस में भी और वहाँ भी। तो अगर हम आ, इनको ट्रिक के साथ याद करेंगे तो ये इजीली याद हो जाएंगे। और इसे मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको, आ, ये ट्रिक के साथ याद करवाने की ज़िम्मेदारी मेरी है। मैं आपको इजीली बहुत अच्छे तरीके से आपको मैं इसको याद करवाऊँगा। इसमें 165 इसमें वो सिनोनिम्स हैं। फिर इसके बाद आपको वही मोस्ट रिपीटेड आ जाएंगी और आपको अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए प्रीवियस ईयर वो आ जाएंगे। फिर इसके बाद आपको प्रैक्टिस सेट आ जाएंगे जो कि आप अपनी प्रिपरेशन यहाँ से कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको एंटोनिम्स आ जाएंगे। फिर वही आपको फिर इससे आगे जाके आपको एंटोनिम्स के प्रैक्टिस सेट आ जाएंगे।
फिर आपको ये स्पेलिंग्स के आ जाएंगे, क्योंकि एसएससी के एग्ज़ाम्स में स्पेलिंग्स के भी दो तीन क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, ये हमने देखा है। टीसीएस के देखो यहाँ पे लिखा हुआ है टीसीएस के पूछे गए, और आपको यहाँ भी बीस प्रैक्टिस सेट मिल रही हैं। यहाँ भी अलग अलग एग्ज़ाम्स में पूछे गए आपके स्पेलिंग्स के हैं, इन्हें भी हम देखेंगे। और ये प्रैक्टिस सेट है यहाँ भी आपको अपनी करने के लिए, प्रिपरेशन के लिए। फिर अब आप आपको यहाँ पे हज़ार आपको जो मैं बता रहा था हिंदू न्यूज़पेपर की वोकैब आ गई यहाँ पे आपके लिए। इस बुक में आपके लिए सारी चीज़ें हैं, बस आपको ये लगता है कि ये थोड़ा किताब मोटी है तो डर जाते हैं सब ऐसे देख के कि कैसी होगी ये प्रिपेयर, इसको कैसे याद करेंगे। पर वही है, आपको एक बेस्ट टीचर चाहिए, आपको एक सही गाइडेंस चाहिए, आपको एक ट्रिक के साथ आपको अगर कोई चीज़ें याद करनी हो तो वो ईजिली हो जाती हैं और जल्दी होती हैं। तो उसके बारे में मैं ये भी आपको बताता हूँ, ये देख लेते हैं हम इसको बस एक बार। ये कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, ये लाइक आपके फ्रेजल वर्ब्स आ गई, ये आपके हैं, ये हर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, फिलअप्स की जगह पे फिलर्स में पूछे जाते हैं, आपको सीधा सीधा भी पूछ लेते हैं आपको ऑप्शंस दे के। तो उसमें आपके लिए हर चीज़ जो चीज़ है जो आपके एग्ज़ाम्स में आती हैं, या आपके लिस्ट ऑफ मैनिया आ गई, लिस्ट ऑफ फोबिया आ गई, फोबिया जो जिससे डरते हैं, ये सारी चीज़ें आपकी आ गई, ऐसे ऐसे वर्ड्स हैं इसमें। यह आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगी अगर आपको कोई ट्रिक से ये सारी चीज़ें अगर याद करवाएगा तो। तो मैं आपको एट लास्ट ये बताना चाहता हूँ कि कि मैं कल से ही आपके लिए इस BlackBook english vocabulary की आपके लिए कल से ही क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। तो, तो हम डेली इसकी थर्टी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन याद करेंगे ट्रिक के साथ, और थर्टी सिनोनिम एंटोनिम्स याद करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा वैल्यू में है, इनकी ज़्यादा स्ट्रेंथ है, मतलब बारह सौ ग्यारह सौ के समथिंग है इनकी। तो डेली की डेली हम इन दोनों की तीस तीस क्वेश्चंस याद करेंगे, इनके तीस तीस वर्ड्स याद करेंगे विद ट्रिक्स। तो अभी मैं इसके रिकॉर्डिंग रिकॉर्डेड सेक्शंस ही डालूँगा, तो अभी मैं इसकी रिकॉर्डेड वीडियोज़ ही डालूँगा। फिर आगे जाके थोड़ा और टाइम के बाद सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं, उनकी डिमांड होती है लाइव सेशंस की, तो मैं बिल्कुल लाइव सेशंस भी लेके आऊँगा इसके लिए। और आपके जो भी डाउट्स होंगे, जो भी आपकी कोई भी, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा तो वो आप मुझे इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
तो thank you, ये मेरी फर्स्ट वीडियो है यूट्यूब पर, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, क्योंकि मैं इसके लिए कल से ही आपकी क्लासेस स्टार्ट करूँगा विद ब्यूटीफुल ट्रिक्स जो आपके बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएँ ये वर्ड्स, जो कि आप पहले इसको ट्रिक जो मैं करवाऊँगा आप उसे देखें, फिर आप उसे खुद रिवाइज़ करें, एक बार और मेरी वीडियो को देखें जो मैंने वो ट्रिक करवाई है, तो आप जो तीसरी बार करोगे उसको तो वो आपके दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाएंगी। तो अब मैं कल अपनी वीडियो डालूँगा इन दोनों सेक्शन, दोनों इन पे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पे और अपना सिनोनिम्स पे। तो कल उसके लिए बाय बाय अब आगे के लिए, और best of luck for your exams. Thank you.